हालो बच्चो जे महाराश्ट्र, बहुत दिनों के बाद हम मिल रहे हैं, अब है एकसाइटमेंट है, रिजल्ट आने वाला इस एटी का, जेई का रिजल्ट लग चुका है, नीट का भी रिजल्ट लगा है, आप मेंसे बहुत सारी लोग होगे जिन्नों ने जेई भी दिया है नीट भी दिया है, कुछ ना कुछ तो रिजल्ट आया होगा, जैसे आपके इंशूट का रिजल्ट आया है, माइन ब्लूइंग नीट का रिजल्ट है, 630 का फर्स्ट राइंकर है, सेकंड 628 का है, तर्ड 610, पूर्थ नमबर 601, पीप नमबर 590 या इसे बहुत सारे बच् अपके पाद होने वाला है, बाकी लोगों का किसी का यनाइटी में होगा, किसी का ट्रिपल आइटी में होगा, किसी का गवर्मेंट फंडिंग में होगा, और भी वही कुछ लोग इसे भी होगे, जो सीजूट आटोनॉमस में जाने वाले हैं, आज की excitement इसलिए है कि हमें अ प्राब्लम्स करने की कोशिश कर रहा है उसके बारे में आज हम एक दुसरे के साथ कमुनिकेट हो रहा है और भी आपके कुछ फ्रेंड्स हैं जिनको एडमिशन प्रोसेस के लिए जाना है अडमिशन के लिए कुछ करना है प्लीज उन्हें भी बता दो जल्दी से जल्दी ला मैं आपकी क्यूरी स्वाल कर सकूगा चलो अभी हम स्टार्ट करते हैं आज का प्रोसेजर अडमिशन प्रोसेजर आप इंजिनेरिंग अभी अभी हमने मेडिकल का अडमिशन प्रोसेजर के बारे में देखा पाटिलसा ने बहुत अच्छे से जो प्राइमरी लेवल की आप तक पहुंचाने के हमारे जिम्मेदारी रहे हो कल से आपका जोसा का अडमिशन मतलब रजिस्टेशन प्रोसेज स्टार्ट हो रहा है मतलब आयाइटी का एडमिशन प्रोसेज यह पूर। में जाना है या triple आईटी या गवर्मेंट फंडिंग में जाना है उनके लिए ये admission process क्या पोर्टल में रखना है कुछ भी आपको related फोर लिए एक लिए और प्रसील संध्य के लिए और आईटी आईटी और या नंबर रहेंगे उस पर आप कॉल कर सकते हैं मतलब जो लोगों को IIT के लिए इंट्रेस्टेड है प्लीज वह लोग आप ये वेबसाइड पर जाना है और आपको जो कुछ पूछना है पूछ सकते हैं हमें भी कुछ पूछना है तो हमें परस्नली मैसेज भी कर सकते हैं कोई दिक्कट नहीं है अपने जिन लोगों को IIT, NIT में जाना है तो पहले आपको पता चाहिए IIT कितनी है और IIT को कौन जा सकता है जो लोगों का अडवांस क्वालिफाइ है अडवांस का पास मतलब you are the selected तो ही आप IIT में जा सकते हैं मतलब IIT के लिए अडवांस क्वालिफाइ होना मस्त है तो इंडिया में टोटल IIT है 23, NIT ट्रिपल IIT है 25, NIT है 31 और गवर्मेंट फंदिंग जो टेक्निकल इंस्टिटूट है वो है 27 और इंडियन स्कूल आप माइन वो है 1 अभी इसमें यहां पर IIT में जाने के लिए अडवांस क्वालिफाइ होना मस्त है बट यह ट्रिपल IIT या NIT आप में के स्कूर पर भी जा सकते है बतलब जित लोगों का जही में का स्कूर अच्छा है वो लोग NIT, ट्रिपल IIT या गवर्मेंट फंदिंग को ट्राइक करते हैं और जो लोग अडवांस भी क्वालिफाइ है वो लोग IIT के लिए IIT के लिए सिलेक्टेड है वो IIT के लिए ट्राइक कर सकते हैं यह मेश्टी सीटी का रिजल्ट 15 को लगने के चांसे हैं तो यह मेश्टी सीटी त्रू हम इंजिनियरिंग महाराष्टरा के इंजिनियरिंग में जा सकते हैं महाराष्टरा के फार्मसी में जा सकते हैं एंट्रान्स हुआ था, वो 200 मास्का था, उसमें कोई निगेटिव मार्किंग सिस्टम नहीं था, एंसर की भी आप लोगों ने देखाए, सिर्फ आपको परसेंटाइल निकालना बाकी होगा, वो भी आपको जल्दी से जल्दी मिल जाएगा, एडमिशन का का हुने वाले यहा आज हम जादा नहीं लेंगे, पिर बडिया से इंजिनेरिंग का अडमिशन प्रोसेश देखते हैं, तो इंजिनेरिंग के अडमिशन के लिए क्या करना है, क्या क्राइटेरिया है, वो थोड़ा सा जादा डीप में अभी होगा नहीं, क्योंकि फिर से हर साल कुछ ना कुछ पर जो बेसिक common rules है जो basic information हर साल वही रहता है वही criteria वही rule वह common rule आज मैं बताने वाला हूँ आपका जो degree है engineering का वो 4 year duration का है eligibility criteria इस साल भी रहने वाला है 45% but अगले साल 99% change होगा यह सिर्फ 2022 के लिए है 45% marks यहाँ पर चाहिए open category and other reserve category 40% marks in a piece मतलब आपके group का जो overall score है open category general category वो open category का 45% आना चाहिए and reserve category का minimum 40% चाहिए मतलब PCM का score reserve category 120 mark चाहिए out of 300 यह board के लिए चाहिए यह board की बात कर रहा हूँ मैं मतलब CT में कितना score है वो बाद में देखते हैं यह engineering के लिए आप applicable कब होगे जब आपका board में score open category का PCM का total minimum 135 है और reserve category का minimum 120 है that time you are the eligible for the engineering यह eligibility criteria है और mandatory entrance examination J.E.C.E.T. J.E.M.E.N. J.E. Advanced Alcetra मतलब engineering के महराश्टरा में वे कुछ private college words में admission J.E.C.E.T.E.A.C.E हमें देखना है वो कोई tension नहीं बात remember पहले आपको यह ख्याल में रखना है कि हमें minimum board में कितने mark चाहिए है reserve category all the reserve common score out of 300 board का minimum 120 मतलब 120 से ज्यादा marks है तो यह आप engineering कि applicable है तो open category है, उनका minimum score 135 है, तो कि आप अप्लिक है, ना सब लोगों को समझ में आया, तो बहुत बढ़िया अगले point की तरब जाते हैं, कि आगे सबसे important part is documents, हम पहले कुछ नहीं करते हैं, टाइम पे सब ढूड़ना शुरू कर देते हैं, यह चाहिए, वो चाहिए, टाइम पे हर जगह पे rush रहता है, मेरे friend, पहले से ही documentation clear करवा लो, अभी भी नहीं है, तो अभी आप लिख लो पहले कि हमें क्या-क्या चाहिए, कैसे सिखा माक्षिट चाहिए, तो आपके पास है, कैसे सिखा चाहिए जो आपको इस साल में मिला है, आपका living certificate जो भी आपके पास है, Indian nationality certificate आपको निकलना है, दोमेसाहिल भी आपको निकलना है, कास्ट certificate आपको उनसे category में है, वो कास्ट का certificate भी आपके पास होना चाहिए, इस इंपोर्टन यह आपके पास होना ही चाहिए है CAST CERTIPICATE CAST VALIDITY CERTIPICATE उन से CATEGORI में उसका VALIDITY चाहिए NON CRIMULAR CERTIPICATE यह किसके लिए लगता है तो यह CATEGORI के लिए लगता है Remember for ESC and ESC No need of non-criminal certificate NON CRIMULAR CERTIPICATE मतलब आपका income का CERTIPICATE SC, ESC CATEGORI के लिए यह MANDATORI नहीं है But other all the category This is must यह ख्याल में रखो कि आपको यह लगने वाला है But आप ESC या ESC में है तो आपको सिर्फ CAST CERTIPICATE चाहिए CAST VALIDITY चाहिए NON CRIMULAR नहीं चाहिए Income Certificate यह less than 8 lakhs Compulsory EWS, TFWS का यह दोनों के लिए Income Certificate must है उसके लिए income eligible कब रहोगे आप TFWS या EWS में जब आपके parents का income less than 8 lakhs रुपीस है कोई आप eligible है Otherwise नहीं है आदार काड चाहिए आपका MST, CT, JEE का स्कोर काड यह वह भी लगने वाला है यह documentation आपके लिए must है यह document का फाइल बना के रखो मतलब time पे कोई भी tension नहीं होता अभी इसमें कुछ confusion है WS this is for the open category economical vicar student और TFWS actually यह दोनों में भी जो economical vicar है वह student, IFA, admission है तो उनकी जो order reserve category है उनको तो fees भरना ही नहीं है तो इसमें कोई आता है तो general category के student but इसमें दोनों में भी कुछ तो difference है economical vicar मतलब उनकी परसेंट पीज गवर्मेंट पे करेगा and 50% वह student को पे करना ही है 50% आपको बना TFWS में आपका 100% tuition fees गवर्मेंट वह college को भरने वाला है TFWS the main difference between EWS and TFWS जब आप फॉर्म भरोगे तो यह गलती नहीं करना है हमें कौन से option चूज करना है कौन सा नहीं करना है वह पहले decide करके रखो मुझे EWS से लेना है या TFWS से ले आपको फार्मेंट को भी लगने वाला है आपको फार्मसी को भी लगने वाला है अग्रिकल्चर को भी लगने वाला है सब जगा पे दार्दा क्वामन डॉक्ट प्लीज माइ फ्रेंट्स यह डॉकुमेंट्स आप रेडी करके रखो यह आपके लिए बहुत इंपोर्टन्ट है आगे जाना है हमें category का reservation को उन से category का कितना है वह भी थोड़ा बहुत हमें rough idea रहा तो हमें जब admission process के लिए ready होना है college की list लगाना है तो वहाँ पे हमें कुछ calculation को मतलब मेरी category कुंसा है मेरा state rank क्या है category का rank अलग होता है university का rank अलग होता है state का rank अलग होता है वह सभी देखकर calculation करके हमें option के लिए यह reservation बहुत बहुत जरूरिया है SC category का reservation है 13% SD का reservation है 7% PJ NTA का 3% K NTB का 2.5 NTC का 3.5 NTD का 2% OBC का 19% मतलब total जो reservation है वह 50% है बट जब यह national level के entrance के लिए जाते है तो यहाँ पर SC, ST के यह सब convert होता है और बैकवर्ड candidate, और बैकवर्ड class मतलब NT, SB के जो सब convert होता है यह सबी के सबी OBC में national level पे convert होता है बट जब आप MSTC जाते हैं तो यह category wise reservation आपको में आई है मतलब हम state का पहुंबर रहे या national का बर रहे उसके उपर भी reservation vary होने वाला है remember all the category wise reservation next point की तरफ जाते हैं और भी कुछ reservation होते हैं जिसके बारे में हमें पाई नहीं रहता है तो सिर्फ फॉर्म बरते हैं हम तो सिर्फ एक्जाम पास होते हैं अब भी मैं बताता हूँ शायद मैंने इसके पहले भी बता है what is the life के 12th के रिजल्ट के बाद शुरू काल में रखना है अभी आपके दिमाग में बहुत सारे problems आएगे उसका solution खुद को डूणना पड़ेगा category मेरा कौंसा है कितना reservation है कौंसे ब्राइंच लेना है कौंसे इसके बाद भी क्या क्या करना है आपके विलेज से बाहर या आपके city के बाहर नंबर लगा तो उसके बाद में कितने problem आने वाले है मैं आज बताऊंगा भी ने या एक्चुली वहाँ जाके practically समझ में आएगा hostel नहीं मिला कॉंसे डूढना है कहा से डूढना है किसे डूढ़ोगे कॉंसे एरिया में रहोगे वहाँ relate कितने दूर को न कॵा상 चैर में आता है नहीं आता है फैं है या नहीं इसे है या नहीं अब भी मजा आएगा दाडीज लाइफ के लिए आपको रेडी बनना है आज तक तो सब स्पून फिडिंग था ममी जगह पे पानी देती थी पापा थाली लाकर देते थे टीचर आइसे भरवाते थे बेटा इसे खाओ आइसे खाओ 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 आपको सिर्फ खाना पड़ता था तो भी ड प्धूर को पड़ेज बिए जंडगी का पहला स्टेज शुरु होने वाला है वोड़ी प्था जनाएफ के लिए आप लोगों को 12 के बाद पता है और उसके लिए आपको रेडी भी होना है यस मुझे मेरा लाइब बनाना है कितना भी स्ट्रगल होने दो मैं मेरा लाइब अच्छे से बनाऊंगा कोई मुझे दिक्कत नहीं है तो चलो अगली स्लाइड की तरफ जाते हैं रिजर्वेशन देखना हैं अभी आठ दिन पहले एक पारेंट सके गए उनका बेटा अपने पूना से कॉमिनल कॉलेज से पास आउट है उनका आज का सालरी 75 लाक्स रूपीज है पैंगलोर में काम कर रहा है उनको फ्रांस के एक इंडस्टी ने अच्छा पैकेज दिया 1 करो 25 लाक्स वो बोले सर ये क्विट करू या ना करू ये पूछने के लिए मैं आया मैं बोला ये इंडस्टी में ये जॉब क्यूट करना ही है आगे जाना ही है तो आपको इधर उदर ये होता है रहेगा जो अच्छा पैकेज मिल रहा है अच्छा सरोर्णिंग मिल रहा है तो इसे छोड़ दो बट प्रॉपर पहले डॉकुमेंटेशन क्लियर करवा दो कि मिलता है आज उनका अनमारीड है 22 एज है 23 एर से अभी उनका पैकेज है 1 करो 25 लाक्स बच्चो ये सब टैलेंट के उपर है तो हम दो साल आपसे बता रहते हैं कि टैलेंट को डेवलप करो मार् बारे में सोचो मत ये रिजर्वेशन आपको नसीब से कुछ लोगों को मिलेगा कुछ लोगों को नहीं मिलेगा तो इसके उपर काम आपको दो अगले अभी 12 के बाद भी चार साल में करेंगे मोस्ट आप कॉलेज में थर्ड येर को प्लेस्मिन शुरू हो जाते हैं कुछ क कॉलेज में होंगे नहीं होंगे क्या होने वाला है का उनसा कॉलेज अभी आपको लाइप के बारे में तो सब्सक्राइब नहीं पड़ेगा उसको कुछ जगह पे कुछ अलग-अलग वहाँ पर भी रिजर्वेशन मिलता है वो टोटल 4% है बट ये अक्ट के अंदर होना चाहिए उसकी अच्छी से जानकारी लेलो अग्रीकल्चरिस्ट एंड दोचिल्डरन वे अग्रीकल्चरिस्ट वो पॉसेस्ट मिनिम्मम क्वालिफिकेशन और एक्स्परियंट इन अग्रीकल्चर उनके लिए 6% है फीमेल का जो रिजर्वेशन होता है वो तो 30% होता है 70% आपके boys के लिए है 30% girls के लिए candidates and their parents have not resident in the state of Maharashtra at least 3 years during the period of 10 years immediately preceding the date on which admission is taught oh yes मतलब ही उसका reservation है तूप या अलग-अलग other reservation है किल एरिया का reservation अलग होता है rural का कुण सा एरिया से आप आए उसका reservation अलग होता है physically handicap का reservation अलग है वहाँ पर एक serviceman का reservation भी है आप इसमें से कोई reservation में बैट रहे हैं तो आपके लिए खुशी की बात है ये reservation के बारे में भी आपको देखना है कुछ branches के बारे में मैं बता रहा हूँ यहाँ पे कुछ branches की लिष्ट है अभी result के बाद आप लोग जब form बरोगे तो फिर हमारे पास आओगे सर कोंसे branch के लिए career है अभी बता देता हूँ कोई branch आपको career नहीं देने वाले आप वो branch को आज मेरे इसाब से 10 में से 9 लोगों को computer या IT लेना है क्यों लेना है वो हमें भी पास आने क्या इसके बाद में जो infra के बारे में मतलब जो civil है civil engineering उनकी जरुश नहीं है क्या सब industry बंद होने वाली है वो वहाँ पर mechanical की जरुश नहीं है electrical की जरुश नहीं है medicine बनने वाली नहीं है chemical engineering की जरुश नहीं है पेट्रोल बंद होने वाला है इसे कोई गारंटी है पेट्रोल केमिकल की जरुत नहीं है और हैं सबकी requirement है वोस बाल्च करके चलो अवालेबिलिटी अभी क्या है पाथ साल के बाद किसकी requirement रहेगी और मुझे किसमें इंतरेस है सबसे important वही होता है मुझे कौण से फिल्ड में interested ये वही फिल्ड आपको आपको बाकीश चीजे सब जूट हैं खाल में रखो कोई भी ब्राँच किसी को भी करियर नहीं देते हम वह ब्राँच को करियर देते तो ब्राँच सोच समझ के चूट बहुत सारी ब्रांचे से, कुछ ब्रांचेस पर्टिकुलर भी है, कुछ ब्रांचेस को लेकर आप बड़े बिजनेसमैन बनोगे, ऐसे कुछ सोचो, कि यस, after 5 years, I am biggest businessman, after 10 years, I am popular business of Maharashtra, after 15 years, I am richest person of India, yes, this is possible, बड़, ऐसे कुछ आपके दिमाग में होना चाहिए, yes, यह मुझे करना है, तो मज़ा आएगा, तो वह ब्रांच आप चूज करो, कि मुझे कौनसी ब्रांच चूज करना है, वह फूरा authority खुद का है, हमारा कुछ नहीं है, हम तो सिर्फ गाइडलाइन करेंगे, लेकिन क्या करना है, कुमसी ब्रांच लेना है, वो खुद को ही डिसाइड करना है, और आप उसके लिए अभी लायाबल बने है, आप अपनी ब्रांच खुद चूज करो, यह बहुत सारी ब्रांच है, इसमें से हर ब्रांच में अच्छा फ्यूचर है, हर ब्रांच लेकि अच्छे ब्रांच में बढ़िया करियर बनने वाला है, अभी यह सभी इंजिनियरिंग की ब्रांच दिया है, कुछ ब्रांच ने अपने नाम भी देखे निए इसके पहले कभी, कि हर ब्रांच में अच्छा करियर बनेगा, और भी कुछ अलग रिजर्वेशन है, पहले मैंने में हम बताएंगे कि आप राउंड 1, 2, 3 है या 1, 2 है, फ्रीज करना है, फ्लोट करना है, स्राइड करना है, वो तो बाद में देखते हैं, क्योंकि इस साल में कुछ नया रूल आएंगे तो वो हमें पता नहीं अभी तर, अभी जो है जो बेसिक इन्फॉर्मेशन रिक्वा पर बॉइज और 30 परसेंट पर दी गर्ल्स मतलब फिमेल कंडिडेट 30 परसेंट, मेल कंडिडेट 70 परसेंट, मतलब 10 जगह है या 100 सीट से मेकानिकल के, 100 में से 70 सीट ये बॉइज के लिए होते है, 30 सीट ये गर्ल्स के लिए होते हैं, बट जब आप कम्पूटर या IT ब्रा देखोगे, वहाँ पर प्राक्टिकली आप जब देखोगे, तो 100 में से 90 तो गर्ल्स होती है, 10 ही बॉइज होते हैं, और मैं कही रहाँ, 70 सीट बॉइज के लिए, वाट इस दिमाग में आएगा, ये भी आपको सोचना है, क्या हो सकता है, बहुत सिंपल एक्जाम्पल बता देखोगे, ये इसा क्यों होता है, 70 परसेंट मन्जे मित्रानो, 70 टक के सीट मन्जे शंबर पर की 70 सीट बॉइज साथी रिजर्व है, 30 सीट मुलीन साथी है, पंतरी ही आईटी की वा कंपुटर ब्रांच ला, शंबर पर की 90 मुले था, ये का होता है, जर तुमी चुकून क से ट्रेन मने मने बसला हुएं, ट्रेन धुटर पर के लेजानो का घ्न गेला होँएं एज लेजित पन पलिशी आई मन्जेटी ठीटेही वा कैब समस्ता क्या, आपन बसले लो आएट है, कोने लेडी प्न वह है था, अपन आपन आपन जांगात तुट आएट आ है पन जन्रल डब्या मदे शुदाएनार और अजूम करा मुंबाईला मुठा लेडीचा मिलावा होता आडी मिलावा सुदलेवा फ्लाटपोर्म वर्थी गर्दी कुना ची रानर तैंची रानर अजी एचा चार्थ प्रेन मदे गर्दी सगली लेडीची चसनार अनुन काई ठीकाने काई ब्राइच ला गर्दी लेडीची होते करन 30% ही चांचे सीट अपन आतिक्रमन करू शकत नाई मातर 70% मदे लेडी जेताथ करन अब्यास्ता जास्ता करताथ आने आपले पंड सीट ते खेशताथ अनुन काई ब्राइच ला लेडी जास्त दिस्ताथ इस दा में रिजर्ण रिमेंबर इस रिजर्वेशन अब दे जैन अगला रिजर्वेशन है इन्वर्सिती रिजर्वेशन यह बहुत सारे लोगों को पता ही रही ताने कहाँ पर भी कौंसा भी कॉलेज डाल देते हैं और मुझे लगना चाहिए मुझे नहीं मिला यह बाद में होता है उसके पहले हमें पता रहा तो हम सोच समझ कर कॉलेज डाल सकते हैं अभी यह 70% होम इन्वर्सिती है 30% ओधर्स इन्वर्सिती मतलब अभी हम नासिक में रहते हैं तो हम नासिक नगर पूने यह पूने इन्वर्सिती के अंडर आते हैं मतलब मुझे अडमिशन नगर में लेना है या नगर डिस्ट्रीक में या पूना डिस्ट्रीक या नासिक डिस्ट्रीक में लेना है आपको पूना का कॉलेज चाहिए तो आप 30 परसेंट रिजरवेशन आ रहे है नासिक में मैं पड़ा हूँ मुझे मुंबाई का कॉलेज चाहिए तो मुंबई इन्वर्सिटी अलग है, पुने इन्वर्सिटी अलग है, मुझे मुंबई का कॉलेज चाहिए तो मैं 30% हूँ, बट मुझे पुना का चाहिए और मैं पुने इन्वर्सिटी के अंदर ही हूँ, तो मैं 70% में हूँ, मतलब कोई भी ब्रांच में, कोई भी मैं 70% से ती होंग इंवर्सिटी के होते हैं और 30 से और द्यान ओम इन्वर्सिटी मंघे काई मलाजर मुंबाई लाजा आई सएल थे मी 30% मरे जानार, मंघे मुंबाई इन्वर्सिटी चाह अंडर जोडे काई मुले ती 70% अगर दान मुंबाइ इन्वर्सिटी मतलब एंटार महराष्ट्रा यह भी बहुत इंपोर्टन जब आपको फॉर्म बरना है कोलेजों के लिस्ट बनाना है तो आपको यह अलग अलग के खाल में रकना है बीस्यकली त्री रिजरवेश्न से फर्स्ट वन इस दागेरी रिजरवेशन Спे महाराश्रा के अंदर जितने भी प्रावेट कॉलेज है वो कॉलेजों के अंदर ये रिजर्वेशन और भी कुछ रिजर्वेशन है एक्जाम का रिजर्वेशन इस्टीट डिस्ट्रूविशन प्रावेट कॉलेज से अब यह हम नासिक की बात कर रहे हैं, नासिक डिस्ट्रिक में जितने भी इंजिरियरिंग कॉलेजे से all are the private मतलब यह प्राइवेड कॉलेज़ों में यह सब रूल रिजर्वेशन अप्लिकेबल है, उसमें आवर एक रिजर्वेशन वो एक्जाम का रिजर्वेशन 25% सेट्स, MST, CT रिजर्वेशन, 20% जनरली मेरेजमेंट कोटा होता है और 15% जेए थ्रू सेट्स भरे जाता है जेजर्वेशन एकादया ब्राइचला शंबर जागा है, शंबर पाईकी पासश्च्ट जागा MST 15 जागा शंबर पाईकी यह जेए थ्रू भरला जाता है मूतनले बोतर के जमयेख काल्चे टनारा रिभी क मता सहीं हुआ क्र हैं जमय एक काली। सीलि거든 मतमचम साल एंड़ में 곧नकेट आपक साथ हुआत्य परनि गंदिय क् मैनुरीक मिनृत्व वसके भी नहीं रहेएवाज भाजा गजाएं राधा प्रास वह जा मत वाएवाजा के लिए आपकिछा जरूएं ⁫ सने में रहेज़ाग जर्वाज विए्युअ ₹ सब्श्वाज मत वारते बेजा है शेलुआ बहएबा हएज सर्विज्वाण केट वालें काई कॉलेजे जसी में तुम अला ब्रांच देले ए तौपमोस्ट ब्रांचेच चा लीज दिले आसे में काई तौपमोस्ट गॉर्जन छी लीज लीज्ट तूब्चा समयाई जे रेपुटेट कोलेज आहे महारास्टा मदेग, सर्दार वल्लब, ICT, गवर्मेंट कोलेजेशे, वाल्चन सांगली, गुरुगोमी जिन्हान देर, ये तॉप मोस्ट कोलेजेशे, इस सगले टॉप कोलेजेशे, PICT, इस सगले टॉप लिष्ट, इस सेक्वेंचली आमी लि जन्राले पहला नंबर छे, जन्राला पहल नंबर छे गॉलेजेशे, पहले आगला लागली, वालो अनुणी लिसेशे लिसे भरत अना, पूरवयेशे, पहलें दे में पहला नंबर लाकल कोलेज, टकाका हर्गलार लाग लागला, इस सगलेक, सल किषी , फत्या날 लें, आमी केटागरी नुसार, अपल्या सुई नुसार, अपल्या ब्रांच नुसार, अपल्या ला कॉलेजन चा क्रम हा बदलावा लगतो, बन्वावा लगतो, येस, विश्ट बन्नो, और मला अन्यान अवरेज कॉलेज मिले चांसे, याई वर्षी, आईटी आनी कम्पुटर ला खू करना गर्जे चांसे, और कुटली लिश्ट आकता ना, कुटली कॉलेज आकता ना, सर, मला ही मिलाला पाइचा, या स्कोर वा डिपेंड, क्याटागरी वा डिपेंड, प्रावेट कॉलेज असेल तू कुटला इन्वर्सिटी मदे आए, तू लेडीज आए, इजेंड से, य करना गर्जे चांसे, फॉम भरताने आमी मदद करना रहे, एनारे नवी नियम चुद्धा, आमी तुमाला सांगना रहा चाहोत, ये बेसिक इन्फोर्मेशन आहे, ते आज आमी तुम्चा परंता पोसो, येस की इन्फोर्मेशन मास, अजून आपले आतरू, आमी आजूने ते आनना सिकवन्या मदे त्रास होतो, कि वा ते वड़ा कंसेप्ट अंचा बेसिक इन्फोर्मेशन आहे, ते आमोले जोड़ी ग्रीप वाईला हवी ते वड़ी होत नहीं, मनुना आमी एंटायर होल महाराष्टा, आल सब्जेक्ट, फियो आप कॉस्ट लेक्चर सुरू कर पुटलेई चार्जेस नहीं है, जानना पूर्ण पने चाप्र मदले सगले इंपोर्टन पॉइंट्स, कीवर्स, कीनोड्स, स्वार्टकर्ट्स या अध्ता पसुन देना रहे, मजे जवाहे मुला क्रैश कोर्स लाहे ताथ, अटलिस्ट बेसिक फाउंडेशन जर्ट सांग अध्यमात, अपले कोनी फ्रेंड्स 12 मदे असेल, त्या सर्वान साथी, नेक्स्ट वीक पासना, आमे पूर्ण पने फ्री असे चानना अल्ड पीसी अंबी चे लेक्चर शुरू करता होत, पोर्ड प्लस का ही एंट्रांस ता मदे घेनाता हम सा प्रेतन असेल, अपले आजो तुम्हाला TFWS आने EWS या मदला फरक्सागितला एकदा पुर्णा रिपीड करतो, TFWS ची संबटक के फीस तुम्हाला माप असते, गवर्मेंट की भणनार असते, मात्रा इकोनोमिकल विकर ला 15 तक के फीस तुम्हाला भरावीच लगते, पन या साथी तुम्चा कड़े इंक साथी कीट मस्ट, पन EWS चा रिजर्वेशन में ला ए, TFWS चा रिजर्वेशन में, इकोनोमिकल विकर असतुडन ला 10 परसेंट रिजर्वेशन है आने TFWS ला 5 परसेंट रिजर्वेशन, फेस सगले कालकुलेशन तुम्हाला 2 का अथ उनाच या काम करा, तुम्हाला काई इकोनोमिकल विकर स्टुडेंट असता जानना पीजबरने शक्या नहीं है। इकोनोमिकल विकर स्टुडेंट असता जानना पीजबरने शक्या नहीं है। इकोनोमिकल विकर स्टुडेंट असता जानना पीजबरने शक्या नहीं है। इकोनोमिकल विकर स्टुडेंट असता जानना पीजबरने शक्या नहीं है। इकोनोमिकल विकर स्टुडेंट असता जानना पीजबरने शक्या नहीं है। आसाची याश तुमाला पुडेंग मलत रहो यामी परमेश्वरचर नी प्रार्थना करतों। आचा चोटाचा एपीजब होता जा मदना तुमाला काई डॉकोमेंट ची माहिती देना होती। जसे जसे नविन रूर्स नर ती सगले तुम्चा समोरामेठी उना रावत। नेक्ट लेक्छर मरे फार्मसी ची अड्मिशन प्रुसेस। आग्रीकल्टर ची अड्मिशन प्रुसेस। त्याची पन लिंक तुम्चा ग्रूप वर्थे नर आने तुल्या दूस्ता त्याची पन इंफॉर्मेशन अपले अपरें तप रवली जायलें। तुन्ना एकदा सर्वांची आबार, जै हिंद, जै महाराश्क्र। अबार, जै मैंबार, जै महाराश्क्र।